Divya Sharma www.myfitnessbeauty.com.
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं दिव्या शर्मा। आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि जिनको भी थायराइड की प्रॉब्लम है उन्हें इस बीमारी से आज़ादी पाने के लिए या फिर इस बीमारी को कंट्रोल करने के लिए कौन सी ऐसी चीज़ें ज़रूर खानी चाहिए जो कि उनके लिए वरदान साबित हो सकती हैं इस बीमारी में। क्योंकि कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जिनमें अपनी डाइट का ध्यान रखकर हम उस बीमारी को कंट्रोल कर सकते हैं। तो थायराइड कुछ ऐसी ही बीमारी है कि अगर हम उसमें कुछ स्पेशल चीज़ें ऐसी खाएं तो हम उस बीमारी से आज़ादी पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं थायराइड की बीमारी में कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो वरदान है। तो थायराइड की प्रॉब्लम की बात करें तो उसके जो रिफ्लेक्शन होते हैं, उसका जो सिम्टम होते हैं वो ये होते हैं कि हेयर फॉल। मोस्टली ये देखा गया कि जेंट्स में थायराइड की प्रॉब्लम कम होती है, लेडीज में थायराइड की प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलती है और स्पेशली उनमें हेयर फॉल होता है। कभी वो बहुत ज़्यादा मोटे या बहुत ज़्यादा पतले हो जाते हैं या बिना मतलब के स्ट्रेस रहने लगता है। अब जानते हैं उस वरदान के बारे में, ऐसी चीजों के बारे में। तो आपको सबसे पहले बता दें, जितना प्यास लगे उतना पानी जरूर पीना चाहिए, हो सके तो उससे थोड़ा ज्यादा पीना चाहिए। थायराइड की प्रॉब्लम में पानी पीने से भी थायराइड कंट्रोल में आता है। इसके साथ साथ आपको अपनी डाइट में अगर ग्रीन मेथी मिल रही है तो बहुत बेटर है, नहीं तो जो सूखी मेथी होती है उसको रात को एक चम्मच भिगो दीजिए और सुबह उस जो भिगी हुई मेथी को खा लीजिए और पानी भी पी लीजिए। ऐसा करने से थायराइड कंट्रोल होता है, क्योंकि ये जो मेथी दाने होते हैं इसमें एंटीऑक्सीडेंट होता है जो थायराइड को कंट्रोल करने में बहुत बेनिफिशियल है। सिर्फ आपको मेथी खानी है, आप सूखी मेथी मिल रही है तो वैसे खा लीजिए, ग्रीन मेथी मिल रही है तो आप उसकी सब्जी बनाकर बड़े इजीली खा सकते हैं, जो कि थायराइड में वरदान है। तो नेक्स्ट चीज की बात करें तो वो है मशरूम। मशरूम को खाने से थायराइड कंट्रोल होता है, इसीलिए मशरूम को अपनी डाइट में जरूर शामिल करें। आप एक डाइट चार्ट भी बना सकते हैं कि एक दिन आप मशरूम खा रहे हैं, एक दिन आप मेथी खा रहे हैं। इस अकॉर्डिंग से भी आप अपनी थायराइड की प्रॉब्लम को कंट्रोल में कर सकते हैं। नेक्स्ट चीज जो है वो है नारियल पानी। आपको रोज एक नारियल पानी मॉर्निंग में जरूर पीना है, जिससे कि थायराइड बहुत बढ़िया तरीके से कंट्रोल में आ सके। उसके बाद आती है दही का नंबर, यानी कि कर्ड। कर्ड में इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने वाली चीज होती है, लेकिन एक चीज का ध्यान रखने की जरूरत है कि दही आपको खट्टी नहीं खानी और दही उस दूध की दही नहीं जमानी जिस पर अभी क्रीम हो, यानी क्रीम उतारी हुई दूध की दही खानी, जिससे हम दूध से मलाई उतार देते हैं उस दूध की ही दही जमानी है और वही ताजी खानी है। अगर आप ऐसी दही खाते हो तो हंड्रेड परसेंट जो थायराइड है वो कंट्रोल होता जाएगा।
उसके बाद बात करें तो नट्स की बात आती है और नट्स में भी आपको बादाम और अखरोट खाने चाहिए, जो कि थायराइड की प्रॉब्लम को कंट्रोल करने का सबसे बड़ा जरिया है। ये ऐसी पांच चीजें हैं जिन्हें खाने से थायराइड कंट्रोल होता है। ये थायराइड की बीमारी में वरदान साबित होती हैं। ये थी इंफॉर्मेशन थायराइड के बारे में। अगर आप इसी इंफॉर्मेशन को पंजाबी में सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पंजाबी में भी लिंक दिया गया है। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी प्लीज अपने कमेंट्स के द्वारा जरूर बताइए। मेरी वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ उसे जरूर शेयर करें। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की इन्फॉर्मेशन, उसके अपडेट्स आपको मिलते रहें। मिलते हैं एक और नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.